Keyboard basics module one input.
जब हम कंप्यूटर को कोई इंफॉर्मेशन मुहैया करते हैं तो वो कंप्यूटर की इनपुट कहलाती है। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया कि जो चीज़ कंप्यूटर को इनपुट देने के लिए इस्तेमाल की जाती है उसे हम इनपुट डिवाइस कहते हैं। इस सेक्शन में हम आपको एक अहम इनपुट डिवाइस के बारे में तफसील से बताएंगे।
Keyboard basics objectives.
इस लेसन को करने के बाद आप जान जाएंगे कि Keyboard क्या है, Keyboard पर मौजूद मुख्तलिफ कीज़ कौन सी हैं और इन कीज़ से क्या काम लिया जा सकता है।
जैसे कि हम कागज़ पर कुछ तहरीर करने के लिए कलम इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह कंप्यूटर में कुछ लिखने के लिए हम जो इनपुट डिवाइस इस्तेमाल करते हैं उसे Keyboard कहा जाता है। अब आप मुख्तलिफ किस्म के Keyboard देख रहे हैं।
हर किस्म के Keyboard पर तमाम बुनियादी कीज़ मौजूद होती हैं। हो सकता है कि कुछ कीज़ की लोकेशन आपके Keyboard पर मुख्तलिफ हो।
ये वो Keyboard है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे।
इसे Keyboard इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक बोर्ड है जिस पर कीज़ या बटन लगे हुए हैं। इनमें से कुछ कीज़ का साइज बाकियों से मुख्तलिफ होता है।
कंप्यूटर Keyboard एक आम से टाइपराइटर जैसा होता है जिसमें कुछ इजाफी कीज़ शामिल होती हैं।
Keyboard पर लगी हुई हर की एक मुनफरिद किस्म की इंफॉर्मेशन कंप्यूटर को देती है।
Process of key pressing. Keyboard keys को उंगली की मदद से दबाया या प्रेस किया जाता है और फिर छोड़ दिया या रिलीज कर दिया जाता है। इस अमल को की स्ट्रोक कहते हैं।
इस बात का ख्याल रखें कि Keyboard की किसी की को दबाते हुए उस की को एक मर्तबा दबाना है और फिर छोड़ देना है।
अगर आप किसी की को मुसलसल दबाए रखेंगे तो देखें कि उस की का कैरेक्टर बार बार लिखा जाएगा।
Keyboard overview. अब हम आपको Keyboard की मुख्तलिफ कीज़ के बारे में बताएंगे।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि कुछ कीज़ के ऊपर कैरेक्टर्स लिखे हुए हैं, जैसे ए, एस, डी, एफ वगैरह। इन कीज़ को अल्फ़ाबेट कीज़ कहते हैं।
कुछ कीज़ के ऊपर नंबर्स लिखे हुए हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं वन, टू, थ्री वगैरह। इन कीज़ को न्यूमेरिक या नंबर कीज़ कहते हैं।
इसी Keyboard के हिस्से में कैरेक्टर और नंबर कीज़ के अलावा कुछ और स्पेशल कीज़ भी मौजूद हैं जो हाईलाइटेड नज़र आ रही हैं। इनको हम थोड़ी देर में तफसील से देखेंगे।
Keyboard के बाएं जानिब ऊपर की तरफ अब जो हाईलाइटेड की आप देख रहे हैं उसके ऊपर ई एस सी यानी एस्केप लिखा हुआ है। ये।
एस्केप की कहलाती है।
ये कीज़ जो अब आप हाईलाइटेड देख रहे हैं, इनको फंक्शन कीज़ कहते हैं। इनके ऊपर F1, F2, F3 वगैरह लिखा हुआ है।
अब हमें Keyboard की दाएं जानिब चार कीज नजर आ रही हैं जिन पर तीर के निशान बने हुए हैं। ये एरो कीज कहलाती हैं।
ये देखिए, Keyboard के बिल्कुल दाएं जानिब आपको कीज़ का एक सेट नज़र आ रहा है। इसे न्यूमेरिक कीपैड कहते हैं।
ये कुछ और कीज हैं जो कंप्यूटर पर मखसूस काम करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, जिनकी तफसील हम कुछ देर में देखेंगे।
Keyboard के दाएं जानिब ऊपर की तरफ आप तीन छोटी लाइट्स देख रहे हैं। ये लाइट्स Keyboard की कुछ ख़ास कीज़ के ऑन या ऑफ होने की निशानदेही करती हैं। इनकी तफसील हम थोड़ी देर बाद देखेंगे।
Keyboard डिटेल्स। आइए अब हम Keyboard की अहम कीज को तफसील से देखते हैं।
कैरेक्टर कीज़, जैसा कि हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि कैरेक्टर कीज़ के ज़रिए हम मुख्तलिफ कैरेक्टर्स या हरूफ लिखते हैं या इनपुट करते हैं।
स्पेस बार की। ये देखिए, अब आपको एक लंबी की नजर आ रही है। इसे स्पेस बार कहते हैं। असल में इस की को हम स्पेस बार इसलिए कहते हैं क्योंकि इसको एक मर्तबा प्रेस करके छोड़ा जाए तो किसी भी दो कैरेक्टर्स के दरमियान एक स्पेस या फासला हो जाता है।
मिसाल के तौर पर अब आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हम वर्चुअल लिख रहे हैं। अब हमने स्पेस बार की एक मर्तबा दबाई है और इसके बाद यूनिवर्सिटी का लफ्ज़ लिख रहे हैं। गौर करें कि दोनों अल्फाज के दरमियान स्पेस बार प्रेस करने की वजह से एक कैरेक्टर का फासला मौजूद है।
नंबर कीज। देखिए, इस तरह नंबर्स लिखने के लिए हम इन नंबर कीज का इस्तेमाल कर रहे हैं। इन्हें नंबर कीज कहते हैं।
पंक्चुएशन कीज़, चूँकि हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपनी तहरीरों में पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए Keyboard पर भी ऐसी कीज़ मौजूद हैं जिन पर पंक्चुएशन मार्क्स हैं।
अल्फ़ाबेट कीज के दाएं जानिब आप इन कीज को देख रहे हैं।
देखिए, अब हमने कॉमा प्रेस किया है और स्क्रीन पर कॉमा लिखा नजर आ रहा है। अब हमने फुल स्टॉप की प्रेस की है और स्क्रीन पर एक फुल स्टॉप नजर आ रहा है।
इन कीज के साथ हमारे पास दो ब्रैकेट कीज भी मौजूद हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। देखिए, ब्रैकेट की प्रेस करने से स्क्रीन पर एक ब्रैकेट नजर आ रही है।
इसी तरह एक की बैक स्लैश के लिए भी है। देखिए, इस की को दबाने से स्क्रीन पर जो हर्फ आपको नजर आ रहा है इसको बैक स्लैश कहते हैं।
एंटर की।
अब जो हाईलाइटेड की आप देख रहे हैं उसे एंटर या रिटर्न की कहते हैं।
इस की के ऊपर एंटर लिखा हुआ है और एक तीर का निशान बना हुआ है। हो सकता है कि आपके कीबोर्ड पर इस की के ऊपर खाली एंटर लिखा हो या सिर्फ तीर का निशान बना हो। असल में जब हम कीबोर्ड की मदद से कंप्यूटर में कुछ लिखते हैं तो एक लाइन ख़त्म होने से पहले अगली लाइन पर जाने के लिए हम एंटर की को दबाते हैं।
ये देखिए, आपकी आसानी के लिए कीबोर्ड के दाएं जानिब न्यूमेरिक पैड पर भी एक एंटर की मुहैया की गई है।
इस की का इस्तेमाल भी बिल्कुल वैसा ही है जैसा हमने अभी पहली एंटर की के बारे में देखा है।
आपके सामने हम वर्चुअल यूनिवर्सिटी लिख रहे हैं।
अब हमने एंटर की दबाई है। देखिए कि इस की को दबाने से कर्सर अगली लाइन पर आ गया है और अब हम जो लिख रहे हैं वो अगली लाइन पर नजर आ रहा है।
Exercise A one, characters and space bar की। आइए जिन कीज की तफसील हमने अभी तक देखी है उनकी कुछ प्रैक्टिस कर लें।
आपके सामने एक स्क्रीन मौजूद है जिसके दो हिस्से हैं। नीचे वाले हिस्से में आप एक कीबोर्ड देख रहे हैं। इस एक्सरसाइज में आपने जो भी टाइप करना होगा उसकी की आपकी आसानी के लिए कीबोर्ड पर हाईलाइट हो जाएगी।
स्क्रीन के ऊपर वाले हिस्से में आपने हिदायत के मुताबिक मुख्तलिफ कैरेक्टर्स टाइप करने हैं।
एक्सरसाइज के पहले हिस्से में आप वेलकम टू सीपीएल लिखेंगे।
इसके लिए सबसे पहले आप W की की प्रेस करें। देखिए नीचे कीबोर्ड पर यह की हाईलाइटेड है। प्रेस W।
अब ई प्रेस करें।
L वाली की प्रेस करें।
अब आप सी प्रेस करें।
O प्रेस करें।
अब की जिस पर एम लिखा हुआ है प्रेस करें।
अब E प्रेस करें।
स्पेस बार प्रेस करें।
T की की प्रेस करें।
ओ वाली की प्रेस करें।
फिर स्पेस बार प्रेस करें।
अब सी प्रेस करें
P की की प्रेस करें।
और एल प्रेस करें।
शाबाश! देखिए आपने वेलकम टू सीपीएल लिख लिया है।
Exercise 1B numbers and punctuation keys. Exercise के दूसरे हिस्से में हम कुछ पंक्चुएशन कीज की प्रैक्टिस करेंगे।
इसमें आप डेट और टाइम लिखेंगे।
इस हिस्से में भी आपकी आसानी के लिए जो की दबानी होगी वो नीचे दिए गए कीबोर्ड पर हाईलाइट कर दी जाएगी।
सबसे पहले आप वन की की प्रेस करें। देखिए नीचे कीबोर्ड पर यह की हाईलाइटेड है।
अब आप फोर प्रेस करें।
अब जिस की पर फॉरवर्ड स्लैश बनी हुई है वो प्रेस करें।
अब ज़ीरो प्रेस करें।
अब एट की की प्रेस करें।
अब आप फॉरवर्ड स्लैश प्रेस करें।
वन प्रेस करें।
नाइन वाली की प्रेस करें।
अब आप फोर प्रेस करें।
अब सेवन प्रेस करें।
कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने 14 अगस्त उन्नीस की डेट लिख ली है।
अब जिस की पर कॉमा बना हुआ है उसे प्रेस करें।
जीरो प्रेस करें,
अब थ्री प्रेस करें। जिस की पर डैश बना हुआ है उसे प्रेस करें।
टू प्रेस करें,
अब फाइव प्रेस करें।
फिर डैश प्रेस करें।
फोर प्रेस करें
अब सिक्स प्रेस करें।
और आखिर में फुल स्टॉप प्रेस करें।
शाबाश, आपने पंक्चुएशन मार्क्स का इस्तेमाल भी सीख लिया है।
कॉम्बिनेशन कीज।
क्या आपको मालूम है कि Keyboard पर कुछ ऐसी कीज़ भी हैं जो दूसरी कीज़ के साथ मिलकर इस्तेमाल होती हैं? ये कीज़ बाकी सारी कीज़ से थोड़ी मुख्तलिफ है क्योंकि अगर इनको अलग इस्तेमाल किया जाए तो कोई कैरेक्टर नहीं लिखा आता। इसलिए हम इन कीज़ को नॉन टाइपिंग कीज़ कहते हैं, यानी कि वो कीज़ जिनको दूसरी कीज़ के साथ मिलाकर इस्तेमाल किया जाता है।
जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारे सामने दो कीज मौजूद हैं। इनमें बाएं जाने वाली की नॉन टाइपिंग की है और दाएं जानिब एक आम कैरेक्टर की है।
अब आप देखिए कि इन कीज़ के कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करने के लिए हम पहले नॉन टाइपिंग की दबा रहे हैं। अब देखिए कि इसको दबाए रखते हुए हम टाइपिंग की दबा रहे हैं। इसके बाद हम दोनों प्रेस्ड की को छोड़ रहे हैं। ये तरीक़ा इस्तेमाल तमाम नॉन टाइपिंग कीज़ के लिए है।
ऑल्ट कीज स्पेस बार के दाएं और बाएं जानिब आपको दो एक जैसी कीज नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों कीज पर ए एल टी यानी ऑल्ट लिखा हुआ है। ऑल्ट ऑल्टरनेट का मुखफ़्फ़ है। इन दोनों कीज को ऑल्ट कीज कहते हैं। ये भी नॉन टाइपिंग कीज हैं जो किसी भी टाइपिंग की के साथ इस्तेमाल हो सकती है।
इन दोनों ऑल्ट कीज़ का काम एक ही है। ये दूसरी ऑल्ट की सिर्फ आपकी सहूलत के लिए है।
यूजिंग ऑल्ट कीज फर्ज करें कि हमें कोई काम करने के लिए ऑल्ट की को एफ के साथ इस्तेमाल करने की जरूरत है। देखिए, आपके सामने सबसे पहले हमने ऑल्ट की को दबाया है। अब इसे दबाए रखते हुए हम एफ की दबा रहे हैं। गौर करें कि ऑल्ट की अभी भी दबी हुई है। अब एफ की दबाने के बाद हम दोनों प्रेस्ड कीज को छोड़ रहे हैं। इस तरह हमने ऑल्ट और एफ कीज को मिलाकर इस्तेमाल किया है।
इस बात का ख्याल रखें कि ऑल्ट की को एफ के साथ इस्तेमाल करते हुए अगर हम ऑल्ट की प्रेस करते हैं और उसके बाद एफ की प्रेस करते हैं तो ये तरीक़ा ठीक नहीं है।
इस तरह सिर्फ F type होगा।
इसी तरह अगर आप पहले F की प्रेस करते हैं और उसके बाद Alt की दबाते हैं तो ये तरीका भी ठीक नहीं है। इस तरह भी सिर्फ F type होगा।
इसलिए ख़ास ख्याल रखें कि पहले Alt की दबाई जाए और इसे दबाए रखते हुए F की दबाई जाए, जैसा कि आप देख रहे हैं। कंट्रोल कीज आप देख रहे हैं कि बिल्कुल बाएं जानिब नीचे कोने में एक की है जिस पर CTRL यानी कंट्रोल लिखा हुआ है।
इसी तरह ये देखिए, ये एक और की है जिस पर भी CTRL लिखा हुआ है। हम इन दोनों कीज को कंट्रोल कीज कहते हैं।
इन दोनों कीज का काम एक ही है और आपकी सहूलत के लिए ये दो जगहों पर मुहैया की गई है।
कंट्रोल की भी Alt की की तरह नॉन टाइपिंग की है, जिसे हम दूसरी कीज के साथ मिलाकर इस्तेमाल करते हैं।
यूजिंग कंट्रोल कीज देखिए, अगर हमने कंट्रोल की को ए के साथ मिलाकर इस्तेमाल करना है तो उसके लिए आपके सामने सबसे पहले हमने कंट्रोल की को दबाया है। अब इसे दबाए रखते हुए हम ए की दबा रहे हैं।
गौर करें कि कंट्रोल।